स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं तापमान को सेल्सियस से फारेनहाइट में और फारेनहाइट से सेल्सियस में कैसे बदलें, एकदम आपके भाषा में, ठीक है। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन में कर लें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको उस फॉर्मूले के बारे में बता देता हूं जो तापमान को आप किसी भी स्केल में एकदम आसानी से उसे चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ये है वो फॉर्मूला जिसे आपको याद कर लेना है, ठीक है। ये फॉर्मूला कहाँ से आया है, कैसे आया है, आपको अगर अच्छा से देखना है, बेसिक इसका जानना है, तो उस बेसिक वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास किए हैं, ठीक है। अगर वो वीडियो आप देख लेते हैं तो आपको ये फॉर्मूला अच्छी तरीके से समझ में आ भी जाएगा और याद रखने का तरीका भी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसी फॉर्मूले से जितने भी तापमान के स्केल्स हैं ना, आप किसी भी स्केल में आप उसे चेंज कर सकते हो, बदल सकते हो एकदम आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग तापमान को सेल्सियस से फारेनहाइट में और फारेनहाइट से सेल्सियस में बदलेंगे। तो उसके लिए कौन सा फॉर्मूला को हम लोग पुट करेंगे, कौन सा फॉर्मूला का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस फॉर्मूला को हम लोग को लेना होगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर सी है मीन्स सेल्सियस है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए एफ है मीन्स फारेनहाइट है, ठीक है। तो इसी फॉर्मूले को लेना होगा। इसी फॉर्मूले से क्या होगा, सेल्सियस से फारेनहाइट में और फारेनहाइट से सेल्सियस में इसे हम लोग बदल सकते हैं एकदम आसानी से, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक क्वेश्चन है, देखिए 45 डिग्री सेल्सियस को फारेनहाइट में बदलें। तो इसमें देखिए हम लोग को उस फॉर्मूले को लिख लेना है जो कि सेल्सियस से फारेनहाइट में हम लोग बदलेंगे, ठीक है। तो हम लोग उस फॉर्मूले को यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले। तो फॉर्मूला था सी बट्टा एक सौ बराबर एफ माइनस बत्तीस और बट्टा में कितना था, तो 180 था। यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसे और छोटा भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देखिए बीस पंचे सौ हो जाएगा और ये देखिए बीस नम अस्सी यहाँ से, मतलब ये देखिए सी बट्टा पाँच बन के आ गया और यहाँ से आ गया एफ माइनस बत्तीस और बट्टे में कितना आ गया, तो ये नौ आ गया। तो हम लोग क्या करते हैं, इसी को बेसिकली याद रखते हैं, ठीक है। देख लीजिए सी बट्टे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टे नौ, सेल्सियस से फारेनहाइट में और फारेनहाइट को सेल्सियस में बदलने के लिए इसी फॉर्मूले के हम लोग यूज़ करते हैं। तो देखिए इसमें हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, सेल्सियस से फारेनहाइट में बदलना है। तो सेल्सियस का वैल्यू दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर सी का जगह पर हम लोग क्या रखेंगे, पैंतालीस, यहाँ लिख देंगे पैंतालीस, ठीक है, क्योंकि पैंतालीस दिया हुआ है सी का वैल्यू, सेल्सियस का वैल्यू। तो हम लोग यहाँ करेंगे पैंतालीस और नीचे देखिए यहाँ फिर पाँच है। अब बराबर में उस पार देखिए कौन है, तो एफ माइनस बत्तीस है और नीचे कितना है, तो नौ है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पाँच से आप इसे पाँच नौ में पैंतालीस इसे आप काट सकते हो। अब यहाँ पर देखिए इस कोना से इस कोना लेके हम लोग यहाँ नौ को नौ से गुना कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग देखिए यहाँ पर इसको गुना कर लेंगे, यह नौ गुना ये नौ और बराबर में उधर कौन है तो एफ माइनस ये आ गया बत्तीस। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए नौ नौ इक्यासी, ये हो गया इक्यासी बराबर एफ माइनस ये हो गया बत्तीस। तो यहाँ से देखिए एफ बराबर क्या आ जाएगा इक्यासी, और इधर देखिए बत्तीस को अगर हम लोग पक्षांतर करेंगे, मतलब दाहिने तरफ से अगर बाएं तरफ लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा वो प्लस में, क्योंकि यहाँ पर देखिए माइनस में है तो प्लस में कितना हो जाएगा ये बत्तीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दो और एक कितना हो गया तीन, और आठ और तीन कितना हो गया ग्यारह, ये हो गया एक सौ तेरह डिग्री फारेनहाइट, ठीक है, ये इसका आंसर आ गया। तो फ्रेंड्स बस आपको इसी फॉर्मूले को याद रखना है और इसी फॉर्मूले से आप degree celsius से फारेनहाइट में और फारेनहाइट से सेल्सियस में आप इसे बदल सकते हो एकदम आसानी से। अब हम लोग इसी फॉर्मूला का यूज़ करेंगे अगला प्रश्न में फारेनहाइट से सेल्सियस में बदलने में, ठीक है। चलिए दिखाते हैं। तो चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अड़सठ डिग्री फारेनहाइट को degree celsius में बदलें। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, उस फॉर्मूले को लिखेंगे जिससे ये बदलेगा फारेनहाइट से सेल्सियस में। तो बस वही फॉर्मूला जो अभी यूज़ किए, तो क्या था वो फॉर्मूला, तो वो फॉर्मूला था सी बट्टा एक सौ बराबर क्या था एफ माइनस बत्तीस, बत्तीस बट्टा एक सौ अस्सी, है ना। अब हम लोग इसको छोटा रूप में कर लेते हैं। तो छोटा रूप क्या होगा, तो यहाँ देखिए सी बट्टा पाँच हो जाएगा और ये हो जाएगा एफ माइनस बत्तीस बट्टा ये हो जाएगा नौ। कैसे, तो ये बीस नमा यहाँ से और बीस पंचे ये सौ, काट दिए इसको, छोटा रूप में कर दिए। अब यहाँ देखिए फारेनहाइट का वैल्यू दिया है, तो हम लोग यहाँ क्या करेंगे, एफ के जगह पर हम लोग फारेनहाइट का वैल्यू डाल देंगे और सी का वैल्यू मतलब सेल्सियस का वैल्यू निकाल लेंगे। देखिए तो यहाँ कितना हो जाएगा, सी बट्टे पाँच आ जाएगा, फिर बराबर यहाँ देखिए अब फारेनहाइट की जगह में कितना लिखेंगे, तो अड़सठ लिखेंगे, अड़सठ माइनस हो जाएगा यहाँ पर बत्तीस और बट्टा में कितना हो जाएगा नौ, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अड़सठ में बत्तीस को हम लोग यहाँ घटा देंगे। तो देखिए इधर राइट साइड में करते हैं तो ये हो जाएगा सी बट्टे पाँच। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अड़सठ में बत्तीस को घटा देंगे, तो आठ में दो घटाएंगे तो हो जाएगा छः, और छः में तीन घटाएंगे तो हो जाएगा यहाँ पर तीन, और नीचे में देखिए कितना है तो नौ है। अब यहाँ हम लोग क्या करेंगे, नौ से कटा देंगे, नौ चौके छत्तीस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पाँच को हम लोग ले जाके उस साइड गुना कर देंगे, मतलब दाहिना साइड ले जाके गुना कर देंगे, तो यहाँ क्या बच जाएगा, सी बराबर कितना हो जाएगा, चार पहले से है उधर राइट साइड में और उधर से फिर आ गया पाँच, तो ये आ गया पाँच आ गया। अब हम लोग सी बराबर क्या हो जाएगा, चार पंचे बीस डिग्री ये सेल्सियस निकल के आ गया, ये हो गया इसका आंसर। तो फ्रेंड्स बस आपको कुछ नहीं, बस इसी फॉर्मूले को आपको याद रखना है, तो बदल जाएगा सेल्सियस से फारेनहाइट और फारेनहाइट से सेल्सियस में। तो फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।